आप देख रहे हैं जै भारत टीवी भारत ने ग्यारवे पाइदान से यहां तक का सफर टै किया है अब भारत से आगे सिर्फ अमेरिका चीन जापान और जन्मनी रह गए हैं यह ब्रिटेन के लिए बड़ा जटका है और भारती अर्थव्यवस्ता के लिए शांदार खबर है 75 साल पहले जब देश आजाद हुआ था तब अंग्रेजुन सपने में भी नहीं सोचा होगा कि उसकी कॉलोनी उसे पचाड कर 5 लीडिंग एकॉनमी में जगे मना लेगी जी हां भारती अर्थव्यस्ता में लगातार जारी मजबूती का असर देखने को मिल रहा है यूरोप की एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेर्की डॉलर में की गई गड़ना के अनुसार भारत ने 2021 की आखरी तिमाही में यूकी को पीछे चोड़ा है वहीं IMF की GDP आखनों के मुताबिक 2022 की पहली तिमाही भारत ने अपनी बड़त और मजबूत की है अनुमानू के अनसार इस ग् माचमी सबसे बड़ी अर्थव्यास्ता बन सकता है डॉलर के एक्सचेंज रेट के आधार पर नॉमिनल कैश में भारती अर्थवयास्ता का साइज 855.77 ऑरभ दॉलर था इस अवधी में इसी आज़ार पर यूके के अर्थव्यास्ता का आखार 816 ऑरभ डॉलर था अनुमान में सबी प्रमुक अर्थव्योस्ताओं में सबसे तेज है वहीं दूसरी तरफ UK के अर्थव्योस्ता में सुस्ती की संभावना जताई जा रही है इसे देखते हुए IMF ने अनमान दिया है कि सालाना आधार पर डॉलर मूलिय में भारत UK को पीछे चोड़ कर पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्योस्ता बन जाएगा सालाना आधार पर भारत की अर्थव्योस्ता 3.1 7 लाग करोड डॉलर की है और UK से कुछी पीछे चटे स्थान पर है UK की GDP फिलाल 3.1 9 लाग करोड डॉलर की है साथ प्रतिशत की अनुमानित ग्रोध के साथ भारत के इसी साल UK को सालाना आधार पर भी पीछे चोड़ने की संबावना है फिलाल दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्योस्ता अमेरिका है जिसके बाद चीन फिर जापान और उसके बाद जर्मनी का नंबर आता है भारत की GDP ने बीते 20 साल में 10 गुना बड़त दर्ज की है ब्यूरो रिपोर्ट जैभारत टीवी